हे एवरीवन वेलकम बैक आज के इस वीडियो में एक छोटा सा क्वेश्चन करेंगे, आप इसको खुद कर लोगे, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। आपको एक फ़ंक्शन बनाना है, फ़ंक्शन का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल फ़ंक्शन का नाम आपने रख दिया कैलकुलेट पावर, तो यहाँ पे कैलकुलेट पावर, ठीक है। एज अ इनपुट लेगा दो चीज़ें, फॉर एग्जांपल एक नंबर लेगा टू और एक एक्सपोनेंट लेगा, मतलब एक पावर लेगा थ्री। तो टू की पावर थ्री क्या उतनी होती है, एट। तो आपको रिटर्न में क्या मिलेगा, एट मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप सेम फंक्शन में अगर आप टू कोमा फोर पास करोगे, मतलब टू की पावर फोर कैलकुलेट करोगे, तो आपको क्या मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा। तो कोई भी नंबर लिख सकता है। फॉर एग्जांपल थ्री की पावर अगर आप थ्री पास करेंगे तो ट्वेंटी सेवन मिलेगा आपको। तो कुछ इस तरह से फंक्शन काम करेगा हमारा। तो इसको कैसे कर सकते हैं हम, ठीक है, हमने Recursion से करना है इसको। Recursion से कैसे कर सकते हैं, काफ़ी ईजी है। फॉर एग्जाम्पल आपने टू की पावर फोर कैलकुलेट करना है, तो आप आपने इसको तोड़ना है टुकड़ों में। तो टू की पावर फोर क्या होता है, टू की पावर टू इंटू टू की पावर टू, ठीक है। अगर आप इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको टू की पावर फोर मिल जाएगा। अब फर्दर टू की पावर टू को आगे तोड़ सकते हो, टू की पावर वन इंटू टू की पावर वन, और फिर से यहाँ पे टू की पावर वन इंटू टू की पावर वन, और ये बेस कंडीशन हो गई। किसी की भी पावर अगर वन हो तो वो वही नंबर हो जाता है। तो टू की पावर वन कितना होगा, टू होगा। यहाँ के टू की पावर वन कितना होगा, टू होगा। टू इंटू टू फोर, हम रिटर्न यहाँ पे क्या कर देंगे, फोर रिटर्न कर देंगे। सेम चीज़ यहाँ पे, यहाँ से हमें टू मिल जाएगा बेस कंडीशन से, यहाँ से हमें टू मिल जाएगा बेस कंडीशन से, मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर रिटर्न कर देंगे, फोर आ जाएगा अपने पास। फोर इंटू फोर हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, सिक्सटीन मिल जाएगा। बट हम क्या कर सकते हैं, हम इसको और ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं जिससे हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और इम्प्रूव हो जाएगी। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको इम्प्रूव कर सकते हैं इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को। वो कैसे, फॉर एग्जाम्पल टू की पावर फोर निक, निकालनी है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे दो एग्जाम्पल लेता हूँ मैं। अगर हमारी पावर हो इवन और एक हो अगर हमारी पावर हो ओड, तो कैसे निकलेगा। फॉर एग्जांपल इवन पावर का एग्जांपल ले लेंगे, थ्री की power four for example, odd power for example three की पावर फाइव। तो थ्री की पावर फोर अगर आपको निकालना है तो कैसे निकाल सकते हो आप, तो थ्री की पावर टू इंटू थ्री की पावर टू, तो आपको मिल जाएगा आंसर। अब थ्री की पावर फाइव निकालना है तो सिंपल है, तो थ्री की पावर टू इंटू थ्री की पावर टू इंटू थ्री दोबारा कर देंगे हम, यही नंबर दोबारा कर देंगे। दोबारा क्यों किया, क्योंकि पावर थी यहाँ पे ओड, हम फाइव बाई टू करेंगे। फाइव बाई टू कितना आता है, टू पॉइंट समथिंग आता है। हम डेसिमल वो तो कैलकुलेट कर ही सकते हैं हम कि ये ओड है इवन है। बस ओड के केस में क्या करेंगे, पहले पावर को आधा कर देंगे, फाइव बाय टू कर देंगे, जो कि टू पॉइंट समथिंग आएगा। हम सिर्फ इंटीजर वैल्यू कंसिडर करेंगे तो हाफ पावर निकाल लेंगे पहले यहाँ से, फिर उसी को उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, और फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे वही नंबर से दोबारा मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ईजी हो गया काफ़ी सारा, है ना। मतलब फॉर एग्जांपल थ्री की पावर फोर के लिए आप थ्री की पावर टू निकालो और फिर उसको कैलकुलेट मत करो, इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर लो। फॉर एग्जांपल हाफ पावर नाम के वेरिएबल में स्टोर कर लिया, जो भी आंसर आएगा उसको half power into half power से मल्टीप्लाई कर दो, आपको आंसर मिल जाएगा। और इस केस में क्या होएगा, half power into हाफ़ पावर इंटू जो भी नंबर होगा उससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे। काफ़ी ईजी है। एक बार इसका कोड लिख के दिखाता हूँ आपको मैं, आपको और अच्छे से क्लियर होगा और फिर उसको ड्राई रन करके दिखाऊँगा कि काम कैसे कर रहे हैं। ओके तो एक बार कोड लिखते हैं इसका। ओके फ़ंक्शन बनाएँगे for example calculate power as a number लेंगे हम और एक्सपोनेंट लेंगे, ठीक है? और सबसे पहले दो बेस कंडीशन लगा लेते हैं जो कि आपको पता है। अगर किसी की भी पावर अगर ज़ीरो कैलकुलेट करनी है आपको तो हमें रिटर्न करना है वन ओके अगर किसी की पावर आपको वन कैलकुलेट करना है तो आपको वही नंबर रिटर्न कर देना है। उसके अलावा पहले तो नंबर को डिवाइड करना है। फॉर एग्जांपल चाहे फोर हो तो फोर बाई टू करना है हमें, जो कि क्या आएगा? टू आएगा। और चाहे फाइव हो, ठीक है? और फाइव को फाइव बाई टू क्या आएगा? टू पॉइंट समथिंग आएगा, बट हमें क्या चाहिए? टू चाहिए। तो हमें वही काम करना पड़ेगा। तो इसको कैसे करेंगे वो देखते हैं। तो फॉर एग्जांपल टू की पावर फोर निकालना है तो टू की पावर टू इंटू टू की पावर टू हो जाएगा, ठीक है? बट पहले टू की पावर टू भी तो निकालना पड़ेगा तो हमें टू की पावर टू निकालने के लिए हम क्या करेंगे? इसी फ़ंक्शन को दोबारा कॉल कर देंगे। कैसे करेंगे दोबारा call? For example calculate power, अब नंबर तो वही रहेगा, टू की ही पावर निकालनी है। फॉर एग्जांपल अगर हम टू पास करेंगे, बट पावर हाफ कर देनी है, तो हाफ कैसे करनी है हमने? एक्सपोनेंट बाय टू, बट ये क्या देगा? पॉइंट्स भी देगा कई बार। फॉर एग्जांपल फाइव के केस में भी पॉइंट्स दे देगा ये। हमें क्या करना है? पॉइंट्स को इग्नोर करना है। तो पॉइंट्स को इग्नोर कैसे करेंगे हम? तो मैथ डॉट फ्लोर, तो पॉइंट्स हो गए, इससे इग्नोर हो गए पॉइंट्स, ठीक है। अब हमें इसको कहीं पे स्टोर कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल हाफ पावर नाम के वेरिएबल में मैंने इसको स्टोर कर लिया, क्योंकि ये मुझे आंसर ला के देगा। समझ लो, इसको ड्राई रन करके दिखाऊंगा, डोंट वरी कैसे काम करेगा ये पूरा का पूरा। अब मैं क्या करता हूँ, और मैं चेक कर लेता हूँ, अगर पावर इवन है तो मेरे को सिंपल इसी से दोबारा मल्टीप्लाई करना है, अगर ओड है तो मेरे को साथ में एक नंबर भी ऐड करना पड़ेगा, तो वो देखते हैं, ठीक है। अगर जो एक्सपोनेंट है, जो मेरी पावर है, अगर मेरे को लाइक टू से डिवाइड करके अगर रिमाइंडर ज़ीरो आ गया, अगर वो इवन है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपल रिटर्न कर दूंगा half power into half power, okay. और अगर नहीं है, एल्स मुझे क्या रिटर्न करना है, अगर पावर ओड है तो मुझे सेम करना है, बस साथ में वही नंबर दोबारा भी ऐड कर देना, जो कि मैं आपको समझा ही चुका हूँ। अब एक बार इसको रन करके देखते हैं और फिर इसको ड्राई रन करके देखेंगे और फिर इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में बात करेंगे। इसको रन करते हैं अभी, ठीक है। कैलकुलेट पावर, फॉर एग्जांपल थ्री की पावर टू, टू की पावर टू, टू की पावर फोर और यहाँ पे थ्री की पावर फाइव फॉर एग्जांपल। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, नाइन आना चाहिए, नाइन फोर सिक्सटीन और टू फोर्टी थ्री ये आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग कर देता हूँ सब में मैं। रन करते हैं इसको।
देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, नाइन फोर सिक्सटीन और टू फोर्टी थ्री बिल्कुल सही आ रहा है। Nine four sixteen and two forty three बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। तो अब इसको ड्राई रन करके दिखाते हैं कि ये काम कर कैसे रहा है। गाइस डीएसए के साथ साथ डेवलपमेंट स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। डेवलपमेंट के लिए आप हमारी वेबसाइट कोडप्रोक डॉट कॉम पर जाके विजिट कर सकते हैं। आप मेरा रिएक्ट का कोर्स चेकआउट कर सकते हैं और हमारा बैकएंड का कोर्स django चेकआउट कर सकते हैं। आपको ईजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में, इन टेक्नोलॉजी में इन डेप्थ नॉलेज हो जाएगी अगर आप इन कोर्सेज को फॉलो करोगे। तो आप इनका करिकुलम जाके देख सकते हैं, ठीक है। करिकुलम जाके देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि कितना सही डिज़ाइन किया हुआ है हमने इस कोर्स को, जिससे आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और पूरे की पूरी नॉलेज भी आपको मिल जाए, ठीक है। इंटरव्यू क्वेश्चन से लेके प्रोजेक्ट्स तक आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। और अगर आप इन कोर्स को फॉलो करोगे, आई गारंटी you guys, आपको बहुत फ़ायदा होगा इन कोर्सेज का। ईजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में आपको इन डेप्थ नॉलेज और शायद किसी कोर्स में ना मिले, तो इसलिए मैं कहूँगा कि आप इन कोर्सेज को एक बार सिलेबस देखें और देन उसके बाद एनरोल कीजिए इन इन कोर्सेज के अंदर, ओके। एंड अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं रन कैसे कर रहा है हमारा कोड। फॉर एग्जांपल आपको थ्री की पावर फाइव निकालना है, तो मैं थोड़ा सा बड़ा एग्जांपल ले रहा हूँ। तो थ्री की पावर फाइव निकालना है, तो नंबर थ्री हो गया, एक्सपोनेंट हो गया फाइव हो गया। क्या इसमें से कोई बेस कंडीशन मीट कर रही है? अभी तो नहीं कर रही, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये फंक्शन रन कर रहे हैं हम, कैलकुलेट पावर नम और यहाँ पे टू, मतलब थ्री की पावर हमें टू कैलकुलेट करनी है, तो हम कर देते हैं इसको थ्री की पावर टू कैलकुलेट, ठीक है। तो हमें ये फंक्शन कॉल कर रहे हैं हम, थ्री यहाँ पास करें और टू यहाँ पास करें, क्योंकि ये, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, five by two two point something हो जाएगा, बट हमें मैथ डॉट फ्लोर करें तो टू हो जाएगा। तो ये फंक्शन यहाँ से इस लाइन से क्या होगा, ये फंक्शन हमारा दोबारा कॉल हो जाएगा। तो दोबारा कॉल कर देते हैं इस फंक्शन को, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, नंबर में क्या आ चुका है मेरे पास, यहाँ पे नंबर में थ्री है और यहाँ पे टू है, ठीक है। क्या ये कोई बेस कंडीशन मीट कर रही है? नहीं कर रही, ठीक है। अब इस ये फंक्शन यहाँ से फिर से फंक्शन कॉल होगा, क्या पास होगा इसके अंदर, नंबर तो वही थ्री रहेगा अपना, ठीक है। और यहाँ पे पावर थी टू, एक्सपोनेंट था टू, तो टू बाई टू कितना हो गया, टू बाई टू कितना हो गया, वन हो गया अपने पास, है ना। तो यहाँ पे वन हो गया। अब यहाँ पे हमने इस फंक्शन को फिर से कॉल कर दिया। अब इसमें क्या होगा, अब ये देखो बेस कंडीशन ये वाली मीट कर रही है अपने पास, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या नंबर क्या है, थ्री है, यहाँ पे एक्सपोनेंट क्या है, वन है। तो थ्री की पावर वन कितना होता है, थ्री होता है। तो हमें यहाँ से क्या मिल जाएगा, यहाँ से हमें मिल जाएगा, यहाँ पे थ्री मिल जाएगा। यहाँ से इसने इसको रिटर्न किया, तो इसको दूसरे कलर से करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, यहाँ पे हमें थ्री मिल गया। अब अगला काम करना है हमें, ठीक है। अब हाफ़ पावर हमें मिल गई यहाँ पे, है ना? यहाँ पे हाफ़ पावर कितनी मिल गई हमें? थ्री मिल गई। अब ये पावर क्या थी? मतलब हमारी पावर थी यहाँ पे इवन थी, ठीक है? हाँ मतलब एक्सपोनेंट था वो क्या था इस केस में? इस केस में हमारा एक्सपोनेंट था टू था हमारा एक्सपोनेंट, जो कि क्या है? सेम है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या हो गया? थ्री की पावर टू कितना हो गया हमें यहाँ पे? मिल गया हमें यहाँ पे थ्री की पावर टू नाइन मिल गया हमें यहाँ पे ना? नाइन मिल गया। तो हम यहाँ इसको नाइन वापस रिटर्न कर देंगे। हम क्या करेंगे? यहाँ से इसको, यहाँ पे इसको मिल जाएगा प्रॉपर, इसको नाइन मिल जाएगा, समझ रहे हो? अब यहाँ पे एक्सपोनेंट की वैल्यू थी फाइव थी, है ना? तो ये किस केस में फॉल कर रहा है? इस केस में फॉल कर रहा है, मतलब nine into nine eighty one, eighty one into nine कितना हो गया? थ्री हो गया। कितना हो गया यहाँ से? टू फोर्टी थ्री हो गया। मतलब हमें फंक्शन में रिटर्न में क्या मिल जाएगा? टू फोर्टी थ्री मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से काम होगा। अब इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखो फॉर एग्जांपल हमें थ्री की पावर एट कैलकुलेट करनी थी, इसके लिए हमें कितने स्टेप करने पड़ेंगे? देखो सबसे पहला स्टेप हमें क्या करना पड़ेगा, हमें थ्री की पावर फोर कैलकुलेट करनी पड़ेगी, ठीक है। थ्री की पावर फोर के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, दूसरा स्टेप हमारा, ये हमारा पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, थ्री की पावर टू कैलकुलेट करो। और तीसरा स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, थ्री की पावर वन कैलकुलेट करो। ये हमारा बेस कंडीशन हो गया। इसके बाद हमें कुछ नहीं करना। तो हमें एट के लिए हमें तीन स्टेप परफॉर्म करने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो एक तरह से क्या हो गया, लॉग एन हो गई हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो कैसे हो गई देखो। तो हमारा जो लॉग एट पावर कितनी थी, एट, ठीक है। हम हर बार कितने से डिवाइड कर रहे हैं, हर बार हम टू से डिवाइड करें तो ये कितना हो गया, थ्री हो गया। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे थ्री स्टेप्स ही तो हैं, ठीक है। और फॉर एग्जांपल थ्री की पावर अगर हमें सिक्सटीन कैलकुलेट करनी पड़ती तो उसके लिए हम क्या करते, पहले थ्री की पावर एट कैलकुलेट कर देते, फिर थ्री की पावर फोर कैलकुलेट कर देते, फिर थ्री की पावर टू कैलकुलेट करते, एंड फिर हम थ्री की पावर वन कैलकुलेट करते, ठीक है। तो सिक्सटीन के लिए हम ये चार स्टेप करने पड़ रहे हैं, ठीक है। सिक्सटीन के लिए हमें ये चार स्टेप करने पड़ रहे हैं, ये चार स्टेप, ठीक है। एट के लिए हमें तीन स्टेप करने पड़ रहे हैं, सिक्सटीन के लिए हमें सिर्फ चार स्टेप करने पड़ रहे हैं। मतलब क्या है, हर बार हम अपने इनपुट को बाय टू डिवाइड कर रहे हैं। जब हम लॉग एट किसी का आप लॉग निकालना है और हर हर अगर आप इस नंबर को टू से डिवाइड करते रहोगे तो आपके पास क्या मिल जाएगा, आपको ये थ्री मिल जाएगा, है ना, ठीक है। तो एट अगर पावर है तो हमें तीन स्टेप करने पड़ रहे हैं, ठीक है। लॉग सिक्सटीन बेस टू कितना होता है, आप गूगल पे सर्च करके देख लो या कैलकुलेटर में कैलकुलेट करके देख लो, लॉग सिक्सटीन बेस टू कितना होता है, फोर होता है, ठीक है। आप हमेशा एक बात याद रखना, जब भी आपकी जो इनपुट्स हैं ये आपको याद रखना है। जब भी आपके इनपुट्स हैं, फॉर एग्जांपल हम बाइनरी सर्च भी करेंगे, उसमें भी हमारे पास अरे होता है, ठीक है। उसमें भी क्या होता है, फॉर एग्जांपल हमारे पास पहले सिक्सटीन आइटम्स थे अरे के अंदर, ठीक है, यहाँ पे सिक्सटीन आइटम्स थे। फॉर एग्जांपल हम नेक्स्ट टाइम जब बाइनरी सर्च करते हैं ना तो हमारे पास एट आइटम्स रह जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टाइम जब हम सर्च करते हैं ना तो हमारे पास फोर आइटम्स रह जाते हैं। जब आपकी ऐसे डिवाइड हो रहा हो ना, आपकी जो इनपुट है हर बार टू से डिवाइड हो रही हो, तो आप चुपचाप लिख देना कि लॉग एन इसकी कॉम्प्लेक्सिटी है और बेस उसका होगा टू। ये आपको मैंने शॉर्टकट बता दिया लॉग वाली कॉम्प्लेक्सिटी को फाइंड आउट करने के लिए। ओके, तो यही था इस वीडियो में गाइस, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।